असलाम लेकूम, I am Maham हम सब जानते हैं कि हमारे दिमाग का कानून ही हमारे अमल का हुकमरान है यानि हम वो ही करते हैं जो हम मुसलसल सोचते रहते हैं छोटा और मनफी सोचेंगे तो हम उल्जे रहेंगे बड़ा सोचेंगे तो बड़ी कामयाविया समेट लेंगे आपकी यकीन में पुख्तगी और आपके अकाइद में आपके यकीन दर असल पहले आपके दिमाग में मजबूत होता है फिर जाकर ये ख्यालात और अमल के जरीए सामने आता है कामयावी और नाकामी में जो यकीन और बेयकीनी का उनसर है वो हमारे ही दिमाग का ही नतीजा होता है जिन वाहमों ने हमारे दिमाग को एक कूजे में बन करके रखा है जब हकीकत सामने आती है तो हमारे वाहमें गलत साबित होते है हकीकत कभी भी नहीं बदलती हम जब हकीकत को अपने कॉंशिस से दूर करते हैं तो हम ख्याली दुनिया में रहना शुरू कर देते हैं जिसे हम इस फेज में चल जाते हैं जहां हकाई का कोई अमल अखल नहीं होता यूँ दिमाग खौफ, परिशानी, बिमारियों और उलजुनों का शिकार हो जाता है जबके हकीकत पसंदी यानी being reality conscious हमें मजबूत, दिले, सहतमद और काम्याब बनाता है मुस्बत यकीन के साथ दुआ का नतीजा हमारी जिन्दिगी में मुस्बत असरात पैदा करता है दुआ को भी यकीन चाहिए और ये यकीन दिमाग और दिल दोनों के संगम से ही होता है जहां दिल और दिमाग दो अलग सिम्तों में होंगे वहां नतीजा कुछ भी निकले, पेचैनी नहीं जाएगी इसके लिए पहले अपने दिमाग में strong belief शामिल करना नहायत जरूरी है इसी से हम हैरान कुन काम कर सकते हैं अपने दिमाग को एक बाग समझे हम वो माली हैं जो शौरी और लाशौरी तोर पर दिन भर अपने लाशौर में सोच के बीज बोते रहते हैं इन बीजों के जो फसल हमारे सामने आई है वो हमारे ही सबकॉंचिस में कभी किसी वक्त में बोई गई थी हमारा दिमाग सुर्ख मठी की तरह है जिसमें अच्छा बुरा जो बोएंगे वही काटेंगे अक्का बीच बोगर आम हासिल करने जैसा नहीं सोच सकते हम जो नताइज चाहते हैं हमें उसी के बीच अपने दिमाग में बोना होगे काम्याब लोग भी यही करते हैं कि वो हकीवकत पर मबनी, मुस्बत और बड़ा सोचते हैं ये दुनिया तुम्हारी भी है ये सूरच तुम्हारे लिए भी चमकता है इस काइनात के तमाम असबाब तुम्हें भी सर्फ करते हैं हर उपरचुनिटी तुम्हारे लिए भी है जिन्दगी तुम्हें भी जीनी है तुम्हें बस एक काम करना है इस दुनिया से अपना हिस्सा लेना है हिम्मत और पूरे वकार के साथ